दलिया उक्मा दलिया उक्मा बनाने की विधी सबसे पहले दलिया लेकर उसे थोड़ा पानी में 15 मिनट के लिए भिगो ले अब एक स्टीमर में दलिया डाल दे पहला कर 15 मिनट तक इसे धीमी आज पर पका ले इस बीच दूसरे चूले पर पैन गर्म करने के बाद इसमें थोड़ा टेल डाले और फिर राई, जीरा, अदरक लहजन के टुकडे, हरे मिर्च, प्यास थोड़ा जादा ही डाले और अब नमक, तेल में भुने हुए फल्ली के दाने, टमाटर डाल कर मिलाते हुए इसे पकाएं अब स्टीमर में से दलिया निकाल कर इसे पैन में डाल कर अच्छी तरह मिला ले आखरी में नीमू का रस डाल कर एक बार और मिला कर हरा धनिया डाल कर ऐसे गार्निश कर ले इसके बाद अब अपना चूला बंद कर दें इसे प्लेट में निकाल कर टेस्टी और पोस्टिक प्रेक्फ़स्ट रस्पी दलिया उपमा अपने बच्चों को खिलाएं अपने याज बढाद आएंगी और मिला कर देंगे बच्चों को खिलाएंस